नमस्ते दोस्तों, मैं Shreyas Badiye आप सबका मेरे YouTube channel पे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज हम world history सीरीज से लेक्चर नंबर 24 को कंप्लीट करेंगे, जिसमें हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट को स्टडी करेंगे जिसका नाम है world war second. So world war second, जिसे हम टोटल वॉर भी कहते हैं। अब आप सोचो कि इसे टोटल वॉर क्यों कहा जाता है। इसे टोटल वॉर इसीलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ हर चीज का सफाया किया जाएगा, यहाँ हर चीज को डिस्ट्रॉय किया जाएगा, चाहे वो रिसोर्सेस हो या फिर वो ह्यूमंस हो, हर, हर एक चीज को यहाँ सफाया कर दिया जाएगा। हर चीज यहाँ वॉर लड़ेगी, यहाँ पे हर व्यक्ति सैक्रिफाइस करने के लिए रेडी होगा। यहाँ रिसोर्सेस का भी सैक्रिफाइस किया जाएगा, यहाँ पे ह्यूमंस का भी सैक्रिफाइस किया जाएगा। बस एम एक ही है कि इस वॉर को जीतना। इसे टोटल वॉर कहते हैं, जहाँ हर चीज वॉर में इन्वॉल्व आपको दिख रही है। ये जो world war था इसे लड़ा गया था थर्टी नाइन, 1939 से 1945 के बीच में, लगभग 6 साल तक ये वॉर लड़ा जाता है। इसमें जो लोग पार्टिसिपेट किए थे उन पार्टिसिपेंट्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको दो पावर्स दिखती है। पहली पावर एक्सिस पावर, दूसरी पावर अलाइज। एक्सिस की बात करें तो इसमें जो मेन मेन कंट्रीज थी उसमें आपको सबसे पहले जर्मनी देखने मिलता है, इटली देखने मिलता है और जापान देखने मिलता है। ये मेन कंट्रीज थी जो कि एक्सिस पावर करके ग्रुप में लड़ रही थी, और दूसरे थे अलाइज, दूसरे ग्रुप का नाम था अलाइज। तो ये जो पावर, ये जो वॉर था ये एक्सिस वर्सेस अलाइज ऐसा एक वॉर था। और यहाँ अलाइज में जो लोग लड़े थे, जो कंट्रीज लड़ी थी वो थी France, Great Britain, United States, Soviet Union, Poland, Yugoslavia, Greece और चाइना टू सम एक्सटेंट, यानी चाइना भी थोड़ा बहुत इसमें इन्वॉल्व ऐसा हमें देखने मिलता है। पूरी तरह से नहीं कह सकते, बट हम कहेंगे कि चाइना भी इसमें था। ये एक बिगेस्ट कॉन्फ्लिक्ट माना जाता है, ये सबसे बड़ा एक कॉन्फ्लिक्ट है पूरे इतिहास का, जो कि ऑलमोस्ट 6 इयर्स चला। ये इयर्स अगर आप देखो तो लगभग 6 साल चला हुआ एक कॉन्फ्लिक्ट है। वॉर जो होता है इसको शुरुआत हुई 1 सितंबर 1939 को और ये अगस्त 1945 में खत्म हो गया। ये खत्म होना एक बहुत ही अच्छी बात तो हम कह सकते हैं थी, क्योंकि ये जब चल रहा था तो बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, बहुत ज़्यादा हानि हुई। अगर आप देखोगे तो लगभग 60 टू 80 मिलियन लोगों की यहाँ पे डेथ होते हुए आपको दिखती है, जिसमें आपको 50 मिलियन सिविलियंस की डेथ हुई और हम कहेंगे कि 25 मिलियन सोल्जर्स की लगभग यहाँ पे डेथ होते हुए आपको दिखती है। तो बहुत बड़ा नुकसान करके गया ह्यूमैनिटी को, रिसोर्स इसने नुकसान किया, इसने रिसोर्सेस का नुकसान किया, हर चीज़ का यहाँ पे लॉस हुआ। जो कंट्रीज इसे लड़ रही थी उनको बहुत कुछ बाद में फेस करना पड़ा। तो इस तरह से ये वॉर था। तो चलिए हम सबसे पहले देख लेते हैं कि ये जो आज का टॉपिक है वर्ल्ड वॉर सेकेंड, इसमें हमें कौन कौन से टॉपिक्स कवर करने हैं। तो इंट्रोडक्शन हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। दूसरा जो हमारा टॉपिक होगा वो होगा कॉजेस ऑफ वॉर। आखिर ये वॉर हुआ क्यों, इसके पीछे Treaty of Versailles जो है ये जिम्मेदार थी, ये भी हम पढ़ेंगे। फेलियर किस तरह से होता है लीग ऑफ नेशन का, ये भी पढ़ेंगे। ग्रेट डिप्रेशन भी एक कारण बनता है 1929 में, ये भी पढ़ेंगे। जापान में इंपीरियलिज्म बढ़ा, उसी तरह से फैशिज्म बढ़ा इटली में, ये भी एक कारण था। और इसी तरह जर्मनी में नाजिज्म बढ़ा, जो एक और कारण बनता है वॉर का, ये पढ़ेंगे। और policy of appeasement no doubt ये बहुत बड़ा एक रीजन था इस वॉर के पीछे। तो ये कॉजेस हमें इस आज के टॉपिक में पढ़ने। इसके अलावा हम कोर्स ऑफ वॉर पढ़ेंगे। कोर्स ऑफ वॉर में हम इसकी शुरुआत कैसे हुई ये पढ़ेंगे। फोनी वॉर जो है एक कंसेप्ट यहाँ दिया जाता है, ये फोनी वॉर क्यों था ये भी पढ़ेंगे। Ribbentrop Pact यहाँ पे क्या था ये भी हमें पढ़ना है। Winter War चला 1940 में, ये भी यहाँ पे एक टॉपिक बनता है वॉर का। Fall of France 1940, उसके अलावा जो बैटल चला ब्रिटेन में 1940 में, ये भी एक बहुत बड़ा इवेंट है इस वॉर का। ये वॉर धीरे धीरे कुछ देशों से निकल के ग्लोबल बनने लगा, यानी अलग अलग देशों के कोने में, अलग अलग वर्ल्ड के कोने में पहुंचने लगा। ये किस तरह से और ये भी देखेंगे। ऑपरेशन बारबरोजा हम पढ़ेंगे। उसके अलावा Pearl Harbor पे किस तरह से जापान ने अटैक किया और फिर अमेरिका की एंट्री इस वॉर में कैसे हुई ये भी देखेंगे। और उसके बाद जर्मनी का नसीब बदलने लग गया, रिवर्सल ऑफ जर्मन फॉर्च्यून्स, और हम कहेंगे जर्मनी धीरे धीरे पीछे आने लगा। और अंत में Nuclear Bombing हो जाती है, न्यूक्लियर बॉम्ब डाल दिए जाते हैं दो हिरोशिमा और नागासाकी पे यूएसए द्वारा जापान पे, और ये वॉर खत्म हो जाता है। ये भी हम यहाँ पे देखेंगे। इसके अलावा रिजल्ट क्या हुआ इस वॉर का, ये भी हमें यहाँ पे स्टडी करना है। तो हमें ये एक दो तीन चार मेन टॉपिक्स पढ़ने और इतने सारे जो हमने पढ़े ये पूरे इसके सब टॉपिक्स आज के वीडियो में हमें स्टडी करना है। तो चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए आज के वीडियो की शुरुआत करें। सो, जैसे कि हम ऑलरेडी इंट्रोडक्शन पढ़ चुके हैं, अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा causes of war. Causes of war की अगर बात करें तो ये वॉर हुआ क्यों था, आखिरकार इतना बड़ा वॉर फिर से कैसे लड़ा गया। वर्ल्ड वॉर फर्स्ट जो है उसे तो हम समझ सकते हैं कि भाई किस तरह से लड़ा, क्योंकि वहां पीस बनाने के लिए कोई ऑर्गेनाइजेशन नहीं थी। बट यहाँ पे world war 1 के बाद अगर देखेंगे तो पेरिस पीस कॉन्फ्रेंस बुलाया गया, उसके अलावा Treaty of Versailles भी साइन हुई। Treaty of Versailles साइन होने के बाद भी ये वॉर किस तरह से हुआ ये हमें अभी आज के वीडियो में स्टडी करना है। Causes of world war में सबसे पहले Treaty of Versailles की बारी आएगी। जर्मनी जो होता है वो फर्स्ट world war हार जाता है। जब वो फर्स्ट world war हार गया तो उनको पीस पेरिस पीस कॉन्फ्रेंस में बुलाया ही नहीं गया। जर्मनी को एक हार्श और ह्यूमिलेटिंग ट्रीटी साइन करने लगा दी गई। जब मीटिंग चल रही थी, कॉन्फ्रेंस चल रहा था पेरिस में कि क्या होगा आगे क्या नहीं, तब जर्मनी को तो बिल्कुल बुलाया नहीं गया, बट जर्मन की जो टेरिटरीज थी वो छीन ली जाती है उनसे, इस तरह की एक ट्रीटी साइन करते हैं जिसे Treaty of Versailles कहा जाता है। जर्मनी की जितनी भी कॉलोनीज उन्होंने इतने साल से जमा के रखी थी, जितने भी देशों पे उन्होंने कब्जा जमा के रखा था, वो पूरे देश उनके हाथ से छीन लिए जाते हैं। उनको कहा जाता है कि आपकी नेवी पूरी तरह से डिसबैंड कर देना है आपको, यानी उनकी नेवी भी डिसबैंड कर दी जाती है। इतना ही नहीं तो आर्मी को भी बहुत कम कर दिया जाता है। आर्मी सिर्फ इसीलिए रखी जाती है ताकि वो थोड़ा बहुत अपने आप को डिफेंड कर सके कभी अगर कोई सिचुएशन आई तो, अदरवाइज आर्मी को भी कम कर दिया जाता है। वेमार, वीमार रिपब्लिक जो था ये इस वक्त पोजीशन में नहीं था। वीमर, वीमार रिपब्लिक जो होता है ये क्या है ये भी मैंने आपको बताया। वीमार रिपब्लिक यानी एक तरह से राजा का रूल खत्म करके जर्मनी को रिपब्लिक बनाया गया था और वेमर नाम की जगह थी, इसलिए इसको वेमर रिपब्लिक कहा गया था जर्मनी को। और ये जो पोस्ट वॉर प्रॉब्लम्स थे उसे वो सॉल्व नहीं कर पा रहे थे। बहुत गरीबी आ रही थी, देखोगे तो बहुत जितना भी खर्चा था वॉर का according to treaty of Versailles वो पूरा कंपनसेशन जो है वो अकेला जर्मनी देगा, ये यहाँ पे कहा गया। और जर्मनी के ऊपर हर चीज़ की रिस्पॉन्सिबिलिटी डाल डाल दी जाती है, जिस कारण वो इसे फेस नहीं कर पा रहा है। जर्मन के जो लोग होते हैं वो इससे बहुत नाराज होते हैं इस तरह की ट्रीटी से, और वो कहते हैं कि हम रिवेंज लेंगे, हम बदला लेंगे, ये जो हमारा इंसल्ट किया, हमारा जो ह्यूमिलिएशन है हुआ है हमारे साथ, इसका बदला जरूर लिया जाएगा। इसलिए ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स जो होते हैं वो second world war की बीज बो देता है, यानी had in itself seed itself the seeds of world war one, ये हम यहाँ पे कह सकते हैं। तो ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स ये इतना इंसल्ट करना एक देश का, ये इन्हें बहुत भारी पड़ा बाकी देशों को। आगे का जो कॉज हमें देखने मिलता है वो है failure of League of Nation. League of Nation fail हो गया। लीग ऑफ नेशन बनाया क्यों था? ताकि अगला वॉर ना हो, एक तरह से पीस बना रहे, शांति बने रहे पूरे वर्ल्ड में, इसीलिए यहाँ पे लीग ऑफ नेशन बनाया गया था। शांति रहने की बात तो अलग ही हो गई, बट यहाँ पे तो अगला world war भी शुरू हो गया। लीग ऑफ नेशन एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन थी जिसको 1919 में बनाया गया था आफ्टर world war फर्स्ट, ताकि वर्ल्ड में पीस बना रहे, वर्ल्ड में शांति बनी रहे। जितने भी देश थे, जो भी इसके मेंबर्स थे, उन यानी मेंबर इसके देश ही थे, तो जितने भी देश इसके मेंबर थे उन सबको ये कहा गया था कि जो भी डिस्प्यूट्स आप सब में, देखिए डिस्प्यूट्स के कारण ही वॉर होते हैं, तो आपके बीच में जितने भी डिस्प्यूट्स हैं ये हम सब मिलके सॉल्व करेंगे, ये यहाँ पे कहा गया था। नेगोशिएशंस होगी, यहाँ पे फोर्सफुली किसी को कुछ करने नहीं बोलना है, उससे वॉर हो सकता है, ये भी यहाँ कहा गया। लीग ऑफ नेशन एक अच्छी आइडिया थी, बट अल्टीमेटली ये फेल हो जाता है, हमें ये पता चलता है, और सभी कंट्रीज ने इसको ज्वाइन भी नहीं किया था। जब सब कंट्रीज ज्वाइन करती तो अलग बात थी, काफी सारी कंट्रीज इससे काफी दूर थी, जो हमने previous video League of Nation में देखा था। अगर आपने मेरे प्रीवियस वीडियोस world history के नहीं देखे हैं तो अभी डिस्क्रिप्शन में जाइए इस वीडियो के नीचे, वहां पे आपको प्लेलिस्ट की लिंक मिलेगी। उस प्लेलिस्ट, प्लेलिस्ट के लिंक में आपको पूरे वीडियोस की लिंक मिलेगी, पूरे लेक्चर्स की लिंक मिलेगी, प्रीवियस लेक्चर्स की, जिससे आप बाकी लेक्चर्स को कंप्लीट कर सकते हैं। देखा गया तो लीग जो होती है उसकी कोई आर्मी नहीं थी, लीग के पास आर्मी होती तो शायद वो आर्मी भेज के कुछ कर भी लेती। तो कभी भी कोई मिलिट्री एग्रेशन कर देता था कोई देश, जैसे हम कहेंगे कि इटली ने इथियोपिया पे अटैक कर दिया अफ्रीका में, जापान ने मंचूरिया पे अटैक कर दिया चाइना में, ऐसे वक्त लीग ऑफ नेशन इन अटैक्स को रोक नहीं पाया क्योंकि मिलिट्री ही नहीं थी लीग ऑफ नेशन के पास। तो ये भी एक फेलियर था बहुत बड़ा लीग ऑफ नेशन का, जिस कारण ये world war सेकेंड हुआ। तीसरा जो कॉज इसका देखा जाता है वो है Great Depression of 1929। एक इकोनॉमिक डिजास्टर आया था। ग्रेट डिप्रेशन यानी देखिए इकोनॉमिकली सब बहुत डाउन चल रहे थे।
इंडस्ट्रियलाइज्ड वर्ल्ड था, इंडस्ट्रीज बन चुकी थी, वहां पे पूरे इतिहास में इतना बड़ा, इतना बड़ा इकोनॉमिक डिजास्टर, अर्थव्यवस्था सबकी खराब हो चुकी थी, ये पहली बार देखने मिला। और यूरोप और एशिया में तो इसका बहुत अलग ही हम कहेंगे कि असर पड़ा। यूरोपियन नेशन जैसे कि जर्मनी हो गया, इटली हो गया, स्पेन हो गए, ये पॉलिटिकल पावर जो होती है ये शिफ्ट होने लगी इसी डिप्रेशन के कारण। लोग गरीबी के कारण तंग आ चुके थे, वो सरकार को बदलने का सोच रहे थे। और जर्मनी, इटली और स्पेन जैसी जगह जब उनको कोई डिक्टेटर या फिर कोई लीडर मिले जो लोगों को अच्छे लगे, तो लोगों ने उन पर भरोसा दिखाया और वहाँ पे इंपीरियलिस्टिक गवर्नमेंट्स बनाई गई। यानी हम यही कहेंगे कि यहाँ पे डिक्टेटरशिप शुरू हो गई, क्योंकि यहाँ के जो लीडर्स थे उन्होंने लोगों को वादा किया कि इन सब जितने भी प्रॉब्लम्स हैं इससे हम आपको बाहर निकालेंगे। और एशिया की अगर बात करें तो, uh, whereas in Asia resourceless Japan जो होता है ये भी इस तरह की पॉलिसी अपनाने लगा, एक्सपांशनिस्ट पॉलिसी। चाइना के ऊपर वो अटैक करने लगा, पैसिफिक पे कंट्रोल करने की जापान सोचने लगा। सोच रहा था कि पूरा पैसिफिक ओशन जो है उधर उनके साइड का वो उसके अंडर आ जाए। तो गरीबी के चलते बहुत सारे लोगों ने इस तरह की पॉलिसी शुरू कर दी, एक दूसरे पे अटैक करके रूल करना ताकि उनकी सिचुएशन अच्छी हो जाए। जितने देश को वो जीत सकते उतने देश वो जीते और अपनी इकोनॉमी सुधारे। यही इनके कहीं ना कहीं एक तरह से यहाँ एम और मोटिव बनने लगे। तो ये भी एक कारण बना क्योंकि एक दूसरे पे लोग अटैक करने लगे। ये बनता है Great Depression of 1929, एक और कारण वर्ल्ड वॉर सेकेंड का। उसके बाद का जो रीजन है जिसके कारण वर्ल्ड वॉर हुआ वो है rise of imperialism in Japan. Japan में अचानक से इंपीरियलिज्म बढ़ने लगता है, जापान बहुत एग्रेसिव होने लगता है, जापान अपनी पावर बढ़ा लेता है और जापान एग्रेसिव पॉलिसी को यूज करना शुरू कर देता है। एग्रेसिव पॉलिसी का मीनिंग होता है बाकी देशों पे अटैक करना। ताइवान जो होता है उस पर जापान अटैक करता है और जापान ताइवान को अपनी खुद की पहली कॉलोनी बना लेता है 1895 में। 1931 की बात करें तो जापान मंचूरिया पे अटैक करता है जो कि चाइना में होता है और चाइना की एक और एक टेरिटरी उसके अंडर आ जाती है। जापान इस तरह की एक्सपांशनिस्ट पॉलिसी, एग्रेसिव पॉलिसी अपनाता है। जितने भी आइलैंड्स थे पैसिफिक ओशन में उनको भी वो अपने अंडर लेना शुरू कर देता है। वॉर जो था एशिया में ये शुरू इसीलिए हुआ था क्योंकि सेकेंड सीनो जापानीज वॉर लड़ा गया था 1937 में, जिसमें जापान और चाइना ये दोनों इन्वॉल्व थे एक वॉर में। और अगर देखा गया तो जापान हर चीज में पावरफुल दिख रहा था, इसलिए जापान को सब कुछ मिलते जा रहा था। और ये सबसे बड़ा टेंशन का कारण बना था यूएसए के लिए, क्योंकि यूएसए जो है वो कहीं ना कहीं पैसिफिक ओशन पे ही है और जापान भी पैसिफिक ओशन पे है, तो ये दोनों लग के हैं। ये दोनों आजू बाजू लग के होने के कारण जापान जब अपनी पावर बढ़ा रहा था यूएसए को बहुत टेंशन था कि कहीं ये हम पे अटैक ना कर दे। और यूएसए और जापान के बीच में आखिरकार वॉर हुआ ही 8 दिसंबर 1941 को, जब जापान ने Pearl Harbor पे अटैक किया आखिर यूएसए के। ये भी इवेंट हम आगे पढ़ने वाले। बट देखिए जापान में इंपीरियलिज्म बढ़ने लगता है, इस कारण बहुत ज्यादा प्रॉब्लम जाती है। इंपीरियलिज्म का मीनिंग यही है कि दूसरों के टेरिटरी पे जाके अपना रूल करना।
दूसरों के टेरिटरी को अपने कब्जे में लेना और उस पर रूल करना शुरू कर देना, अपने आप की पावर बढ़ाते रहना, that is nothing but the imperialism. और जापान जो होता है ये इंपेरियलिज्म को यहाँ पे फॉलो कर रहा था। अगला जो कारण बनता है वो राइज ऑफ फैशिज्म। जैसे हमने पहले वीडियो में भी देखा है कि इटली में फैशिज्म का राइज हुआ था, यानी हम कहेंगे वहां फैशिज्म की शुरुआत हो जाती है और बेनिटो मुसोलिनी नाम का जो व्यक्ति ये खुद को वहां का डिक्टेटर बना देता है। और आपने जो पिछले वीडियोस देखे थे उसमें आपने ये सब चीज़ें पढ़ी हुई है, डिटेल में नहीं पढ़ी है तो आप अभी भी प्लेलिस्ट में जाके उसे कंप्लीट कर सकते हैं। इटली को देखिए, लीग ऑफ नेशन के वक्त अगर हम कहेंगे, जैसे पेरिस पीस कॉन्फ्रेंस जब बुलाया गया था तो उसमें इटली को भी बुलाया गया। इटली को इस और सब लोग एक एक कॉलोनी को, बहुत सारी कॉलोनी को आपस में बांट रहे थे और इटली को इस पेरिस पीस कॉन्फ्रेंस में कुछ भी नहीं दिया गया। मुसोलिनी और इटली की बहुत बड़ी इंसल्ट हो गई, जबकि इटली कहीं ना कहीं एलाइज के साथ लड़ा था world war 1, फिर भी इटली को कुछ नहीं मिला। कुछ नहीं मिलने के कारण बहुत इंसल्ट के साथ वहां के लीडर्स वापस आए और एक लीडर जो था बाद में इसके इन पूरे सिचुएशंस में उभर के आया, जिसका नाम मुसोलिनी था। मुसोलिनी ने एक नई पार्टी शुरू की जिसको फैशिस्ट पार्टी कहते हैं। उन्होंने लोगों को ये बोला था मुसोलिनी ने कि जो भी हमारी इंसल्ट हुई वो पूरी हम एक तरह से उसका बदला लेंगे, उसका रिवेंज लेंगे, जिस कारण मुसोलिनी को एक लीडर करके एक्सेप्ट करने में लोग बिल्कुल पीछे नहीं हटते और मुसोलिनी वहां का एक तानाशाह यानी हम कहेंगे डिक्टेटर बन जाता है। ये पूरा हमने पिछले वीडियोस में पढ़ा था। और ये जो मुसोलिनी था, ये मुसोलिनी के एग्रेसिव फॉरेन पॉलिसी, आखिर वो तानाशाह था, वो डिक्टेटर था, वो अलग-अलग देशों पे अटैक करके अपने अंडर देशों को लेते जा रहा था और ये भी एक कारण बनता है फैशिज्म, दैट इज मुसोलिनी। उसके बाद राइज ऑफ नाजिज्म, नाजिज्म की भी एक तरह से राइज हुआ जर्मनी में, फैशिज्म की तरह ही था वो नाजिज्म। और अगर हम देखेंगे तो हमने पिछला वीडियो इसी पे ही लिया था हिटलर पे, तो हम देखेंगे कि adolf hitler जो है वो लीडर होता है जर्मन नेशनल सोशलिस्ट पार्टी का, जिसको नाजी कहा जाता है। उसने ये कहा कि फैशिज्म जो होता है वो हमारे यहाँ भी चलेगा। फैशिज्म को उसने फॉलो करना शुरू किया, जिसमें हम कहते हैं फैश-, फैशिज्म में होता क्या है, डिक्टेटर होता है, एक व्यक्ति रूल करता है, सबकी जिंदगियां कंट्रोल करता है, जिसे फैशिज्म होता है। हिटलर ने भी सेम चीज शुरू कर दी। हिटलर ने ये प्रॉमिस किया था कि Treaty of Versailles में जो भी इंसल्ट हुई थी जर्मनी की वो पूरी मैं ठीक करूंगा। जर्मनी की जो भी वेल्थ खराब हुई है, जो भी ग्लोरी खराब हुई है, जो भी इज्जत खराब हुई है, उन सबको मैं पहले जैसा करने कर, करूंगा, ये 100% मैं आपको गारंटी देता हूं। उसने इसके साथ साथ ये भी बोला कि लेबेंसरॉम करके है, लेबेंसरॉम का मीनिंग होता है living space for German people. German लोगों के लिए एक लिविंग स्पेस बनाई जाएगी, क्योंकि यहाँ पे जर्मनी में बाकी लोग भी रहते हैं और यही एक कारण है बाकी लोग जो कि, अ, जिस कारण world war 1 जर्मनी हारा था। और इस कारण उन्होंने ये बोला कि हम सब सुपेरियर रेस के, जर्मन्स जो है वो सुपेरियर रेस के, वो आर्यंस है और इनको यहाँ पे बहुत बड़ी जगह मिलनी चाहिए, जर्मनी में एक इज्जत मिलनी चाहिए। ये भी हिटलर ने वहां पे लोगों को प्रॉमिस किया, जिस कारण लोगों के बीच में ये बहुत पॉपुलर हो चुका था हिटलर। 1933 में हिटलर जो होता है जर्मनी का चांसलर बन जाता है और उसके बाद वो खुद को धीरे धीरे डिक्टेटर बना देता है। इसकी पार्टी जो होती है इलेक्शन लड़ती है, इलेक्शन जीतती भी है, सरकार भी बनाती है, अटैक भी होते हैं, बहुत कुछ होता है, जैसे हमने पिछले वीडियो में देखा था। और ये किस तरह से डिक्टेटर बनता है ये भी हमने देखा। 1941 में जो नाजी थे वो कहीं ना कहीं स्लैब्स के अगेंस्ट, एक रेस है स्लैब्स करके उनके अगेंस्ट लड़ते हैं, ज्यूज के अगेंस्ट लड़ते हैं, और बाकी जितने भी एलिमेंट्स थे जिसको हिटलर इंफीरियर मानता था, हिटलर के आइडियोलॉजी के वो बहुत नीचे आते थे, उन सब पे हिटलर अटैक करता था। सो हिटलर ऐसे किसी भी देश को छोड़ना नहीं चाहता था, सबको अपने कब्जे में लेना चाहता था जो कि उसके आसपास के देश थे या फिर उसके आइडियोलॉजी में नहीं बैठ रहे थे। तो हिटलर ने जो एक्सपांशन शुरू किया था वो भी एक कारण बन गया वर्ल्ड वॉर सेकेंड का। अगला जो कारण बनता है वर्ल्ड वॉर सेकंड का वो है policy of appeasement. Treaty of Versailles जब साइन की गई थी, ये कहा गया था कि जर्मनी जो होता है वो किसी पे अटैक नहीं कर सकता, जर्मनी को अपनी नेवी बंद करनी होगी, जर्मनी आर्मी बढ़ा नहीं सकता, जर्मनी को अपनी आर्मी कम करनी पड़ेगी। बट हिटलर ने तो ओपनली ये बोल दिया कि मैं ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स को नहीं मानता, और ये बोलने के बाद उसने सीक्रेटली जर्मनी की आर्मी और वेपन्स को बढ़ाना शुरू कर दिया। जब ब्रिटेन और फ्रांस को यह पता चला तो ब्रिटेन और फ्रांस ने कुछ भी नहीं बोला, जिसको पॉलिसी ऑफ अपीजमेंट कहते हैं। शांत थे ब्रिटेन और फ्रांस, उनको पता था हिटलर क्या क्या एक्शन लेने वाला है, उनको पता था हिटलर ये आर्मी बढ़ा के, वेपन्स बढ़ा के कहीं ना कहीं अटैक करेगा। बट उनको ये लगा कि जो स्ट्रांग बनते जाएगा जर्मनी, वो कहीं ना कहीं कम्युनिज्म जो रशिया स्प्रेड करते जा रहा है उसे रोक देगा। क्योंकि क्या होता है कि इनकी जो आइडियोलॉजी थी ब्रिटेन फ्रांस की, वो कैपिटलिज्म की तरफ जा रही थी, और जो ये रशिया ये कम्युनिज्म से भरा हुआ था, तो ये आइडियोलॉजी को रोकना चाहते थे कम्युनिज्म, और इनको पता था कि हिटलर ये कम्युनिज्म वाली जो आइडियोलॉजी उसे रोक देगा। तो पॉलिसी ऑफ अपीजमेंट का अगर बेस्ट एग्जाम्पल देखना है तो म्यूनिक एग्रीमेंट होता है सितंबर 1938 में। इस एग्रीमेंट में ब्रिटेन और फ्रांस ये कहते हैं जर्मनी को कि जर्मनी के साथ एक एग्रीमेंट करते हैं, और उसमें जर्मनी को कहते हैं कि जो चेकोस्लोवाकिया में जो एरिया है वो एरिया को आप अपने अंडर ले सकते हैं, उस एरिया को जिसमें जर्मन स्पीकर्स रहते हैं। क्योंकि जर्मनी का ये कहना था कि चेकोस्लोवाकिया में हमारे जर्मनी बोलने वाले लोग रहते, जर्मन बोलने वाले लोग रहते, तो हमें उसे अपने अंडर लेना चाहिए। तो ये चीज़ में कहीं ना कहीं जर्मनी को ब्रिटेन और फ्रांस ने अलाउ कर दिया था पॉलिसी ऑफ अपीजमेंट के चलते, म्यूनिक एग्रीमेंट के चलते। जर्मनी ने एग्री किया कि मैं ये करूंगा, और उन्होंने ये वादा भी किया था जर्मनी के, जर्मनी ने कि जो चेकोस्लोवाकिया है जहां पे सिर्फ जर्मनी बोलने वाले लोग रहते उसी पे मैं अटैक करूंगा, बाकी एरिया पे मैं अटैक नहीं करूंगा, बाकी एरिया को मैं एनेक्स नहीं करूंगा या किसी भी और देश को एनेक्स नहीं करूंगा, भरोसा रखिए मुझ पे। बट ये सब हुआ नहीं। मार्च 1939 में जर्मनी जो था इसने आखिरकार अपनी प्रॉमिस तोड़ी और उसने जो चेकोस्लोवाकिया बचा हुआ था उसको भी उसने अपने कब्जे में ले लिया। कब्जे में लेने के बाद ब्रिटेन या फिर फ्रांस, ये दोनों भी इस पोजीशन में नहीं थे कि वो जर्मनी के खिलाफ मिलिट्री एक्शन ले सके, क्योंकि जर्मनी बहुत पावरफुल बनते जा रहा था। तो उन्होंने ये सोचा कि पहले की तरह अभी भी शांत बैठते हैं, हिटलर कहीं ना कहीं तो रुकेगा, जो कर रहा है उसको फिलहाल करने देते हैं और कहीं ना कहीं हिटलर रुकेगा, उसका वेट करते हैं, जिसको पॉलिसी ऑफ अपीजमेंट कहते हैं। और हिटलर को इन्हीं पॉलिसी के कारण बहुत ज़्यादा बढ़ावा मिलते गया आगे, और इसके बाद हिटलर कभी रुका ही नहीं। सो ये था हमारा दूसरा टॉपिक जिसमें हमने causes of world war second पढ़े। अब हम पढ़ेंगे कोर्स ऑफ वॉर। अब ये वॉर किस तरह से शुरू होता है। देखिए, हिटलर तो बहुत एग्रेसिव हो चुका था, जर्मनी, इटली कहो या फिर जापान को बहुत एग्रेसिव हो चुके थे। कोर्स ऑफ वॉर की अगर बात करें तो इस वॉर में हुआ क्या क्या ये देखते हैं। तो सबसे पहले इसकी शुरुआत फर्स्ट सितंबर 1939 को आखिर जर्मनी आगे बढ़ते बढ़ते पोलैंड पे अटैक कर देता है। जर्मनी जब पोलैंड पे अटैक किया तो पोलैंड पे दूसरे साइड से यूएसएसआर ने भी अटैक किया था। अगर आपको ये पता होगा कि जर्मनी और यूएसएसआर है, इन दोनों के बीच में एक सीक्रेट सीक्रेट एक एग्रीमेंट भी हुआ था जिसको हम आगे पढ़ेंगे, बट ये दोनों भी दोस्त बन चुके थे सीक्रेटली और इन्होंने पोलैंड पे अटैक कर दिया दोनों साइड से। पोलैंड पे ईस्ट से अटैक कर देता है यूएसएसआर। थर्ड सितंबर 1939 को जो पोलैंड के दोस्त थे, जो पोलैंड के साथ एग्रीमेंट साइन कर चुके थे, ब्रिटेन और फ्रांस, इन्होंने आखिरकार जर्मनी पे वॉर डिक्लेयर कर दिया कि आपने ये गलत किया, आपने पोलैंड पर अटैक नहीं करना चाहिए था, और ब्रिटेन और फ्रांस ने जर्मनी पर अटैक कर दिया। और थर्ड सितंबर को जब इन्होंने अटैक किया उसके बाद से वर्ल्ड वॉर सेकेंड शुरू हो जाता है, क्योंकि इसमें एक से ज्यादा देश जो है वो इन्वॉल्व होने लग जाते हैं। इसके बाद का जो इवेंट हमें देखने मिलता है वो है फोनी वॉर। अब इसे फोनी वॉर क्यों कहा जाता है? जब ये वॉर शुरू हुआ तो लगभग कुछ महीने तक, यानी फिर भी कहेंगे तो लगभग आठ महीने तक वॉर के शुरुआत में वेस्टर्न यूरोप जो था वो बहुत शांत था, वो कोई वॉर नहीं लड़ रहा था, जो भी चल रहा था छोटे मोटे वॉर्स चल रहे थे। इसी को फोनी वॉर कहा जाता है, क्योंकि आप देखोगे तो कहीं ना कहीं जर्मनी पे अटैक डिक्लेयर कर चुका था, अटैक कर चुका था जो फ्रांस और ब्रिटेन था वो, और यहाँ पे पूरे यूरोप में वॉर शुरू नहीं हुआ था, इसलिए इसको फोनी वॉर कहा जाता है। प्रिपरेशन जो थे वॉर के ये शुरू थे, यानी हम कहेंगे वॉर नहीं लड़ रहे थे बट लोग प्रिपरेशन कर रहे थे, but there were few signs of conflict, यानी बहुत जोर से कॉन्फ्लिक्ट नहीं चल रहा था, बहुत ज़्यादा सिविलियंस को इसका खतरा दिखाई नहीं पड़ रहा था वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज में, और ये सेफ प्लेसेस में आपको दिख रहे थे, इसी को फोनी वॉर कहा जाता है। तो फोनी वॉर जो है ये एक इवेंट है वर्ल्ड वॉर वन के स्टार्टिंग का, इसके वर्ल्ड वॉर सेकेंड के स्टार्टिंग का। अगर मैं कहीं वर्ल्ड वॉर सेकेंड को वर्ल्ड वॉर फर्स्ट कह दूं तो मुझे माफ़ कीजिएगा, लेक्चर में कभी-कभी अगर मेरे बोलने में कुछ मिस्टेक होती है तो वो आप समझ के चलते जाइएगा। उसके बाद जो इवेंट होता है वर्ल्ड वॉर सेकेंड के वक्त वो था रिबेंट्रॉप पैक्ट। इसको मोलोटोव Ribbentrop पैक्ट भी कहा जाता है। मोलोटोव Ribbentrop पैक्ट क्यों कहा जाता है ये भी आपको पता चलेगा। सबसे पहले बता दूं ये साइन किसके बीच में किया गया था। ये एक ट्रीटी थी जो नॉन एग्रेशन की ट्रीटी थी कि हम दोनों एक दूसरे पे अटैक नहीं करेंगे, हम जो भी काम करेंगे मिलजुल के करेंगे।
ये साइन किया गया था जर्मनी के बीच में और सोवियत यूनियन के बीच में कि हम दोनों एक दूसरे के दोस्त बन के चलेंगे। ये नॉन एग्रेशन पैक्ट जो था वो नाजी जर्मनी और सोवियत यूनियन के बीच में जो साइन किया गया था एक सीक्रेट प्रोटोकॉल था जिसकी जानकारी बहुत लोगों को नहीं थी। ये एक्ट को साइन किया जाता है मॉस्को में ऑन ट्वेंटी थर्ड अगस्त 1939 और इसको साइन करने वाले जो व्यक्ति थे वो थे जर्मन फॉरेन मिनिस्टर जिनका नाम था रिबेंट्रॉप और सोवियत फॉरेन मिनिस्टर जिनका नाम था मोलोतोव। तो मोलोतोव और Ribbentrop Pact इसे कहा जाता है। अनऑफिशियली इसको कहा जाता है हिटलर स्टालिन पैक्ट भी। ऑफिशियली इसको नाम हिटलर स्टालिन पैक्ट नहीं दिया जाता, या फिर इसको नाजी सोवियत पैक्ट भी कहा जाता है, नाजी सोवियत अलायंस भी कहा जाता है। अब होता क्या है, अब जर्मनी जब अटैक करेगा तो रशिया will support Germany, ये देखने मिलता है। तो ये भी एक कारण बनता है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इवेंट आपको पता चलता है वर्ल्ड वॉर सेकेंड का। इसके बाद जो इवेंट होता है वो है विंटर वॉर 1914। अब एक वॉर लड़ा जाता है रशिया और फिनलैंड के बीच में। रशिया और फिनलैंड के बीच में मार्च में एक वॉर लड़ा जाता है। In the following month Germany invaded Denmark और नॉर्वे। जर्मनी यहाँ से अटैक करता है डेनमार्क और नॉर्वे पे, और रशिया और फिनलैंड के बीच में एक वॉर लड़ा जाता है। डेनमार्क ने तो सरेंडर कर दिया इमीडिएटली, बट जो नॉर्वेगियंस थे, यानी हम कहेंगे कि जो नॉर्वे के लोग थे, they fought on with British and French assistance के साथ वो लड़े, बट इनकी भी नहीं चल पाई जर्मनी के सामने, नॉर्वेगियंस की नहीं चल पाई, और आखिरकार नॉर्वे जो होता है ये भी 1940 में सरेंडर कर जाता है इस वॉर में। अब अगर यही चीज हम एक मैप में देखें तो ये है जर्मनी। जर्मनी अटैक करता है यहाँ पे डेनमार्क पे, और डेनमार्क के अलावा यहाँ पे नॉर्वे पे अटैक करता है। यहाँ पे रशिया, रशिया और जर्मनी तो एक तरह से दोस्त बन चुके थे क्योंकि उन्होंने Ribbentrop Pact साइन किया हुआ था। और अगर हम देखेंगे तो रशिया जो होता है ये अटैक करता है, जैसे कि हमने देखा फिनलैंड पे, तो फिनलैंड जो होगा उस पर ये अटैक करता है और फिनलैंड को ये कहीं ना कहीं जीतने की कोशिश करता है। तो जो फिनलैंड आपको दिखेगा वो ऊपर साइड आपको दिखेगा, इस मैप में आपको यहाँ पे क्लियरली विजिबल नहीं हो रहा है, आप मैप बुक्स में देख सकते हैं। तो ये रशिया और जर्मनी की करतूत थी, जो रशिया को तो यहाँ ने हम कहेंगे कि काफ़ी अच्छी फाइट देनी पड़ी, बट डेनमार्क और नॉर्वे जो था ये कहीं ना कहीं जर्मनी को मिल जाता है। तो विंटर वॉर में भी ये दोनों काफ़ी सक्सेसफुली लड़ते हैं। उसके बाद अगर हम देखें तो फॉल ऑफ फ्रांस 1940 में आखिरकार ये हो ही जाता है। वॉर लड़ते हैं स्कैंडिनेवियन कंट्री के साथ। स्कैंडिनेवियन कंट्री के साथ का जब वॉर खत्म कर लेता है जर्मनी, तो जर्मनी आखिरकार इन सबको हरा के फ्रांस को अपना टारगेट बनाता है। जर्मनी रुकने की सोचता ही नहीं है। जर्मनी फ्रांस को अपना टारगेट बनाता है, बेल्जियम को बनाता है, हॉलैंड को अपना टारगेट बनाता है। यहाँ पे आप जर्मनी देख सकते हैं, जर्मनी नॉर्वे डेनमार्क को तो जीत ही चुका था, जर्मनी यहाँ से बेल्जियम को अपना टारगेट बनाता है, फ्रांस को अपना टारगेट बनाता है, ठीक है, हॉलैंड को अपना टारगेट बनाता है। तो इन सबको उसने कहीं ना कहीं अपना टारगेट बना के रखा हुआ था। यहाँ पे आप देख सकते हैं नेदरलैंड, जिसको हॉलैंड आप कहते हैं, इन सबको अपना उसने टारगेट बनाया था। और आखिरकार इस फेज में वेस्टर्न यूरोप जो होता है इसको ब्लिट्सक्रिग देखने मिलता है। ब्लिट्सक्रिग होता क्या है? ब्लिट्सक्रिग एक लाइटनिंग वॉर होता है जो कि बहुत फास्ट लड़ा जाता है। आप ऐसे कह सकते हैं कि लाइटनिंग स्पीड से लड़ा जाता है। जर्मनी ने क्या किया था ब्लिट्सक्रिग, और ब्लिट्सक्रिग के सामने इन सबको हार माननी पड़ती है। जर्मनी क्या करता था, जर्मनी ने कॉम्बिनेशन लाया था जिसमें उसके पास टैंक जो थे ये जमीन से चलते थे और ऊपर से हवा में कुछ प्लेन्स जो है फाइटर प्लेन्स वो उड़ते थे। ये दोनों मिलके इफेक्टिवली अटैक कर सकते थे। यानी अगर हम यहाँ पे देखें तो इस तरह से यहाँ एक सिचुएशन दिखेगी कि ऊपर से प्लेन जो है ये बम्बार्डिंग करते रहेंगे, बॉम्ब्स डालते रहेंगे और नीचे से हिटलर के टैंक चलते रहेंगे। ये जो टैंक है ये नीचे का वॉर संभालते रहेंगे और ऊपर से ये लोग नीचे की चीज़ों को डिस्ट्रॉय करते रहेंगे। टैंक्स को भी इनका सपोर्ट मिलेगा और इस कारण ये वॉर बहुत ही इफेक्टिव वॉर साबित हुआ जिसको ब्लिट्सक्रिग कहा जाता है। ये हिटलर का था। इसी के अलावा आपको ये भी बता दूं कि despite greater number of air and army personnels in allied powers, allied powers के पास भी बहुत थे, आर्मी में भी बहुत लोग थे, एयर में भी यानी एयर फोर्स में भी काफी लोग थे, बट जर्मन फोर्सेस के बराबरी में वो आ नहीं पा रहे थे। फ्रांस में अगर देखा गया तो फ्रांस ने एक फिर आर्मस्टाइस, आर्मिस्टाइस साइन कर लिया जर्मनी के साथ और उसने बोला कि भाई हम यहाँ पे आपके, आपकी सामने हार स्वीकार करते हैं अपनी, यहाँ पे वॉर रोक दिया जाए। ये चीजें भी होती है। अब हिटलर को पता था कि Hitler most of the countries को जीत चुका है। Hitler France, Belgium, Netherland, Denmark, Norway जैसे, पोलैंड जैसे काफी देशों को जीत चुका था। अब जर्मनी का अगला टारगेट जो बना, जो होने वाला था वो हुआ ही। जर्मनी ने अगला टारगेट बनाया है यूके यानी ब्रिटेन को। जब वो ब्रिटेन को अपना टारगेट बनाता है, यहां से फिर इन्वेजन की वो जब शुरुआत करता है तो यहां पे होता है बैटल ऑफ ब्रिटेन इन 1940। 1940 में जो बैटल ऑफ ब्रिटेन चला ये जुलाई से सितंबर 1940 के बीच में चला। हिटलर ने सोचा कि ब्लिट्सक्रिग से जैसे उसने मजा चखाया है फ्रांस को, वैसे वो इन्हें भी चखा देगा। सो ये पहला वॉर था जो सिर्फ हवा में लड़ा गया था। हवा की अगर बात करें तो जर्मनी ने डिसीजन लिया था कि वो एयरफील्ड्स से अटैक करेगा, बड़े-बड़े सिटीज के फैक्ट्रीज पे अटैक करेगा, हवा से ही अटैक किए जाएंगे और नीचे शहरों पे बम्बार्डिंग की जाएगी। बट अगर एयरफोर्स की बात करें तो रॉयल एयरफोर्स जो ब्रिटेन का था ये कहीं ना कहीं विक्टोरियस साबित होने लगा, क्योंकि इनका एयरफोर्स, ब्रिटेन का एयरफोर्स जर्मनी के एयरफोर्स से कहीं ज्यादा पावरफुल दिखने लगा। और इस कारण हम कहेंगे कि हिटलर ने यानी जर्मनी ने ये जो इन्वेजन के प्लान थे इसको पोस्टपोन कर दिया। जर्मनी ने ब्रिटेन का इन्वेजन रोक दिया और ब्रिटेन कहीं ना कहीं सेफ हो गया और जर्मनी भी सेफ सेफ्टी की तरफ बढ़ता हुआ हमें दिखा। अब धीरे धीरे ये जो वॉर था ये ग्लोबल बनने लगा। ये वॉर कुछ देशों से निकल के अलग अलग कॉन्टिनेंट्स में फैलने लगा। यूरोप में तो ये वॉर पूरी तरह से फैल चुका था। नाजी के कंट्रोल में मोस्ट ऑफ द यूरोप आ चुका था। हिटलर ने काफी सारे यूरोप पे अपना कंट्रोल जमा लिया था और हम कहेंगे ब्रिटेन तो उस वक्त सेफ था, बट धीरे धीरे 1941 तक ये वॉर दूसरे कॉन्टिनेंट में भी पहुँचने लगा। मुसोलिनी की आर्मी ग्रीस में जाती है, टोब्रुक में जाती है। टोब्रुक यानी लीबिया में एक शहर है, लीबिया में, यहाँ पे पहुँच जाते हैं और मुसोलिनी की आर्मी को कहीं ना कहीं कुछ डिफीट फेस करने पड़ते हैं। तुरंत जर्मन के जो फोर्सेस थे वो नॉर्थ अफ्रीका में आ जाते हैं और वो इन्वेड कर देते हैं, ग्रीस को भी इन्वेड करते हैं, यूगोस्लाविया को भी इन्वेड कर देते हैं, नॉर्थ अफ्रीका में भी आ जाते हैं और काफ़ी सारे जो एरियाज थे उसको वो जीतने लगते हैं। तो इटली और जर्मनी ये दोनों दोस्त तो थे ही, ये दोनों ने मिलके फिर ये वॉर को अंजाम दिया और वो अफ्रीका जैसे देशों में भी घुस गए। इसलिए ये वॉर धीरे धीरे ग्लोबल बनता हुआ हमें दिखा। आगे अगर हम बढ़ते तो हमें पता चलता है एक ऑपरेशन बारबरोसा चलाया गया। After facing the defeat in Britain, Britain में अब आपने देखा कि एयरफोर्स ने तो ब्रिटेन के हिटलर को मजा चखाई दी थी। हिटलर ने Ribbentrop Pact को तोड़ दिया और उसने ये बोला कि मैं रशिया पे अटैक करूँगा 1941 में। इनिशियली उसको ये लगता है कि ये बहुत ईजी है अटैक करना, बट जैसे जैसे वो आगे बढ़ने लगता है with the fall of Sevastopol, एक जगह है जब वो इसे जीत जाता है एंड ऑफ अक्टूबर में, तो मॉस्को जो होता है उस पर वो अटैक करना शुरू कर देता है एंड ऑफ द ईयर में। अब ये जो सीजन है अक्टूबर का या एंड ऑफ द ईयर का, यहाँ पे बहुत ठंड होती है। रशिया का जो विंटर था उसका शायद नॉलेज नहीं था हिटलर को, ऐसा समझा जाए या क्या हम नहीं कह सकते, बट हिटलर ने एक तरह से गलती की थी कि उसने विंटर में रशिया पे अटैक कर दिया। आप अगर देखोगे तो नेपोलियन जो होता है उसने भी सदियों पहले ये एक्सपीरियंस किया था कि किस तरह से ये ठंड होती है जिससे वो ये चीज़ें नहीं पार कर पा रहा, और हिटलर ने भी ये गलती की और इस कारण जर्मन्स को भी वापस लौटना पड़ा। उसके बाद सोवियत जो होते हैं उन्होंने काउंटर अटैक किया दिसंबर में, और ईस्टर्न फ्रंट जो, फ्रंट जो था वो कहीं ना कहीं स्प्रिंग तक, हम कहेंगे ईस्ट वाला जो रीजन था वो कहीं ना कहीं रशिया के ईस्ट वाला वो कहीं ना कहीं रशिया के अंडर रहा स्प्रिंग आने तक। जर्मन्स यहाँ पे कुछ नहीं कर पाए। ऑपरेशन बारबोसा में हिटलर ने दुश्मनी ले ली थी रशिया के साथ भी, तो इस तरह से रशिया इस जगह से निकल के अब दूसरों के साथ तो जाने वाला था, ये तो तय था। तो हिटलर ने एक गलती की या फिर ये उसको अनजाने में हुआ, ये हम कह नहीं सकते थे, बट ऑपरेशन बारबरोसा हिटलर के लिए काफ़ी भारी साबित हुआ। उसके बाद आगे जब बढ़ते हैं तो जापान कहीं ना कहीं पावरफुल बनते जा रहा था। Japanese tired of American trade embargoes, कहीं ना कहीं ये दिख रहा था कि ट्रेड में कहीं ना कहीं अपना पावर बनाए रहे हैं अमेरिकन। अमेरिकन जो होते हैं ये हमें कहीं ना कहीं रोक रहे हैं, हम पे रेस्ट्रिक्शन लगाते हैं और खुद अच्छे से व्यापार कर रहे हैं। देखा गया तो पैसिफिक ओशन में एक तरफ जापान है, दूसरी तरफ अगर यूएसए है, तो ये पैसिफिक ओशन के जो व्यापार थे इसको लेके कहीं ना कहीं कॉम्पिटिशन काफी थी।
अब ये क्या करता है, mounted a surprise attack on US navy base of Pearl Harbor. Japanese लोगों ने, जापानीज आर्मी ने आखिरकार यूएस के नेवी पे अटैक कर दिया Pearl Harbor नाम की जगह पे। इस मैप में आप Pearl Harbor देख सकते हैं, हवाई में आता है, ये हवाईन आइलैंड्स पे आता है। 7 दिसंबर 1941 को ये अटैक किया गया था और इस कारण एक ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो जाता है। ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट जो था इसमें जर्मनी जो होता है ये भी फिर यूएसए पे अटैक कर देता है, क्योंकि देखोगे तो ये पूरे दोस्त ही थे एक दूसरे के, इटली हो, जर्मनी हो या जापान हो। अब ये भी यूएसए पे अटैक कर देता है कुछ टाइम बाद, और within a week Pearl Harbor जो होता है, है यानी हम कहेंगे also within a week of Pearl Harbor, Japan जो होता है वो फिलीपींस पे भी अटैक कर देता है, बर्मा पे अटैक करना शुरू कर देता है, हांगकांग पे अटैक करता है। यानी यहाँ पे तो अटैक थे ही, जापान ने अब अपने वेस्ट साइड में भी अटैक करने शुरू किए थे, जिसमें आप कहोगे कि इंडिया के भी आसपास जापान पहुंच रहा था, हांगकांग, बर्मा, फिलीपींस, यहाँ से इंडिया की हिस्ट्री को भी आप कनेक्ट होते हो। इस वक्त हमारे यहाँ पे क्विट इंडिया मूवमेंट चलाने का एक हम कहेंगे सोच विचार चल रहा था। यही वो वक्त था जब करो या मरो का नारा मोहनदास करमचंद गांधी, महात्मा गांधी ने दिया था। तो हम कहेंगे कि Pearl Harbor पे भी अटैक हुआ और जापान ने बाकी भी टेरिटरीज पे अटैक करना शुरू कर दिया। ये सब चीजों को देख के आखिरकार अमेरिका को इस वॉर में कूद पड़ना पड़ा। अगर हम देखेंगे तो अमेरिका भी इस वॉर में कूद पड़ा। यहाँ पे न्यूज़पेपर में आप देख सकते हैं US officially at war. Battle of Midway जो होता है ये लड़ा जाता है 1942 में और यूएस एंटर कर जाता है वाटर, वर्ल्ड वॉर सेकेंड को। इस बैटल में यूएस ने, यूएस के जो सी बेस्ड एयरक्राफ्ट्स थे उन्होंने, हम कहेंगे जापानीज के जो करियर्स थे उसको डिस्ट्रॉय करना शुरू किया। जापानीज के 4 करियर्स को डिस्ट्रॉय किया गया, क्रूजर को डिस्ट्रॉय किया गया, शिप को डिस्ट्रॉय किया जा रहा था यहाँ पे, और ये वर्ल्ड वॉर सेकेंड का टर्निंग पॉइंट बन गया। ऐसा यहाँ पे देखा जा रहा था कि न्यूज़ भी आ रही थी कि मास मर्डर्स हो रहे ज्यूइश पीपल के, जो नाजी है वो कहीं ना कहीं ज्यूइश लोगों को मार रहे हैं, ये अलाइज तक पहुंची और यूएस ने ये आ, कसम ली कि ये जो भी क्राइम कर रहा है, ये जो बुराई के तरफ जा रहा है ये नाजीज्म, या फिर हम कहेंगे लोगों पे जो अत्याचार कर रहा है, अन्याय कर रहा है, लोगों को मार रहा है, इसका बदला हम इससे जरूर लेंगे। और यूएस ने बदला लेना शुरू कर दिया। आखिरकार यूएस ने अटैक किए जर्मनी से लेके हर एक आ, हम कहेंगे कि देशों पे जो अपोज में थे यूएस के। सेकेंड हाफ ऑफ 1942 में ब्रिटिश फोर्सेस जो होते हैं वो कहीं ना कहीं उनको भी कामयाबी मिलने लगी नॉर्थ अफ्रीका में। अब नॉर्थ अफ्रीका में जर्मनी तो घुस चुका था, बट ब्रिटेन के फोर्सेस ने भी वहां अटैक किया और उनको भी कामयाबी मिली। रशिया के फोर्सेस ने भी स्टालिनग्राड पे अटैक कर दिया। अब रशिया तो दुश्मन बन चुका था जर्मनी का, तो वो भी अटैक करने लगा और वो भी जो स्टालिनग्राड जो भी अटैक किया था पहले जर्मनी ने और उसको जीता था, इसको भी रशियन फोर्सेस अब वापस लेने लगे। फरवरी 1943 में जर्मनी ने स्टालिनग्राड पे सरेंडर कर दिया जो कि सोवियत यूनियन के पास था पहले। तो ये रशिया में जो घुसा था, सोवियत यूनियन में जो घुसा था जर्मनी और अटैक किया था पहले, हम कहेंगे कि बारबरोसा के वक्त, उसी वक्त ये जीत भी गया था जर्मनी। बट अब रशिया के फोर्सेस ने भी बदला लिया और जर्मनी के हाथ से ये एरिया छीन लिया। ये एक बहुत बड़ा डिफीट था हिटलर के आर्मी का। आगे अगर देखा गया तो हिटलर और इटालियन फोर्सेस जो थे, जो नॉर्थ अफ्रीका में थे, उनके ऊपर भी अटैक किया। जैसे आपने देखा लीबिया जैसे देशों पे इन्होंने अपना कब्जा बनाया था, इनके ऊपर फिर से अटैक किया जाता है और इनके अटैक जो थे अलाइज के इनके ऊपर, वो बहुत भारी पड़े जर्मनी और इटली को। इन लोगों ने वहां भी सरेंडर कर लिया। रशिया और ज़्यादा आगे बढ़ना बढ़ने लगा ईस्टर्न फ्रंट से, और वो काफ़ी फास्ट आगे बढ़ रहा था। उसने खार्किव करके और कीव करके जो एरिया है वो भी जर्मनी से छीन लिए थे। अगर हम खार्किव और कीव की बात करें तो कीव तो यूक्रेन का कैपिटल आप जानते ही हो, तो ये दोनों एरिया, दोनों भी जो शहर है ये यूक्रेन में ही है, इनके ऊपर भी ये कहेंगे तो सोवियत यूनियन का हिस्सा था पहले, इसको भी जर्मनी ने जीता हुआ था, तो ये भी एरियाज रशिया जीतने लगा। अब रशिया भी अपने ईस्टर्न फ्रंट पे काफी एग्रेसिव होने लगा और वो भी अपने एरियाज को वापस लेने लग गया। अब ये सब जब चला तो हिटलर के सामने बहुत भारी पड़ता हुआ दिख रहे थे जो अलाइज थे वो। अलाइड बॉम्बर्स जो थे, they began to attack German cities in enormous daylight and air raids वहां पे होने लगी। जर्मनी के जो शहर थे उस पर दिन दहाड़े बहुत सारे अटैक होने लगे, एयर रेड्स होने लगे, हवा हवा से भी अटैक हमले किए गए उन पे। रशियंस जो होते हैं ये बर्लिन में पहुंच गए आखिरकार, जो कि जर्मनी का कैपिटल था, और उन्होंने 21 अप्रैल 1945 को बर्लिन को भी जीत लिया। देखा गया तो ये सब जब हो रहा था, जब जर्मनी को ये पता चला कि वो हर एक तरफ से घिर चुका है, बर्लिन भी जा चुका है, जर्मनी हर तरफ से घेरा जा रहा है, जर्मनी पे कंटिन्यू अटैक हो रहे हैं, तो हिटलर को ये पता चल गया कि अब जर्मनी ये वॉर नहीं जीत सकता। और इन सब चीज़ों के सोच विचार में जब उसे पता चला कि वो नहीं जीत पाएगा, तो हिटलर ने अपने आप को मार दिया। हिटलर ने सुसाइड कर लिया। सुसाइड करने की जो डेट थी वो थर्टीएथ अप्रैल थी 1945। इस दिन हिटलर सुसाइड कर जाता है। दो दिन बाद उसने ये किया था जब Mussolini, two days after Mussolini had been captured and hanged by Italian partisans. जब इटालियंस को मुसोलिनी की सच्चाई पता चली कि ये जो इटली को आगे नहीं बढ़ा रहा है जबकि डुबा रहा है, तो इटालियंस ने भी जो मुसोलिनी था उसको पकड़ के मार दिया। हिटलर को भी यही लगा होगा कि शायद उसके साथ भी आगे यही होने वाला है, क्योंकि जर्मनी भी बहुत कुछ फेस कर रहा है, अभी फिर से जर्मनी इंसल्ट फेस करने वाला है। ये सब इंसल्ट अब हिटलर देख नहीं पा रहा था, तो हिटलर ने खुद को मार दिया, हिटलर सुसाइड कर लेता है। जर्मनी उसके बाद अपनी आर्मी से आर्मी लेके सरेंडर कर देता है अनकंडीशनली, यहाँ पे कोई कंडीशन नहीं रखी जाती, और सेवेंथ मई को जर्मनी ने सरेंडर कर दिया। और ये जो दिन था इस दिन को वीई सेलिब्रेट किया जाता है, विक्ट्री इन यूरोप डे इसे माना जाता है। जो वॉर था यूरोप में वो यहाँ पे खत्म हो जाता है पूरी तरह से। अब यूरोप में वॉर खत्म हो गया, बट एशिया में एक पावर बची थी। देखिए इटली में तो मुसोलिनी को पकड़ के मार दिया लोगों ने ही। दूसरी बात अगर हम देखें तो हिटलर ने भी सुसाइड कर लिया। जर्मनी और इटली तो खत्म हो चुका था, अब जापान की बारी थी। जापान की बारी में क्या था तो न्यूक्लियर बॉम्बिंग हुई और फिर ये वॉर खत्म हो जाता है। अगर हम कहेंगे तो अलाइड इन्वेजन करने के लिए रेडी थे जापान के ऊपर, अलाइड पावर्स जो थी वो जापान पे अटैक करने के लिए रेडी थे। अब हम यही कहेंगे कि हैरी ट्रूमैन जो थे वो जो नए अमेरिका के प्रेसिडेंट बने थे, उन्होंने ये किया कि उन्होंने एटॉमिक बॉम्ब्स बनाना शुरू किया जिससे वो जापान के अगेंस्ट यूज करने वाले थे। ये जो बॉम्ब्स थे इनको डेवलप किया जा रहा था 1942 से ही, और आखिरकार ये जो बॉम्ब्स थे इनको 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पे डाल दिया जाता है और 9 अगस्त यानी 3 दिन बाद इस बॉम्ब को नागासाकी पे भी डाल दिया जाता है। इस तरह के ये बॉम्ब डालने के बाद शहर के दृश्य थे। Nuclear bombs, atomic bombs, atomic bombs ने पूरा शहर को तबाह कर दिया। नागासाकी और हिरोशिमा पूरी तरह से तबाह हो गए। ये वो बॉम्ब्स थे, अगर आप देखोगे तो यही बॉम्ब डाले गए थे। और इसको बनाने के पीछे जैसे कि आपको पता है कि ओपनहाइमर का बहुत बड़ा हाथ था। तो ये सब होने के बाद पूरे शहर तबाह हो गए, पूरे डिस्ट्रॉय किए गए। कोई भी कंट्री जो होती है वो इस तरह के अटैक आज तक नहीं देखी थी। आखिर जापान ने ये अटैक्स देख के सरेंडर कर दिया। फोर्टीन अगस्त को जापान सरेंडर कर देता है 1945 को, और जापान ने जैसे सरेंडर किया तो वर्ल्ड वॉर सेकेंड जो होता है फाइनली खत्म हो जाता है। 9 और 6 अगस्त के इस घटना के बाद वर्ल्ड वॉर सेकेंड आखिर खत्म हो जाता है। वर्ल्ड वॉर सेकेंड में हमने देखा कि क्या-क्या हुआ। इसमें हमने जो भी टॉपिक्स थे उसे कंप्लीट किया। जो हमारा सेकेंड टॉपिक था वो था कोर्स ऑफ वॉर, जिसे हम यहाँ पे कंप्लीट कर चुके हैं। तो अब हमारा इंट्रोडक्शन हो चुका है, causes of world war two हो चुका है, कोर्स ऑफ वॉर हो चुका है। अब आखिरी में देखते हैं कि रिजल्ट क्या रहा है इस वॉर का। अगर हम रिजल्ट की बात करें इस वॉर के, तो सबसे पहले आपको ये बता दूं कि यहाँ जीत हुई थी अलाइज की, ये तो पक्का है इस, बट सबसे बुरी बात ये थी कि 15 मिलियन सोल्जर्स और 10 मिलियन सिविलियंस की यहाँ पे जाने गई थी। अगर हम ये देखें कि बहुत इंपॉर्टेंट जो रिजल्ट था second world war का, वो यही था कि कॉलोनियल एम्पायर जो थे यूरोपियन कंट्रीज के, वो कहीं ना कहीं एशिया और अफ्रीका में जो उन्होंने कॉलोनीज बनाई थी वो कहीं ना कहीं ख़त्म होने लगे थे। ये भी हुआ। आगे आप पढ़ोगे किस तरह से होता है, उनकी कंडीशन ही नहीं थी आगे वो किसी पे रूल भी कर पाए, तो ये सब कहीं ना कहीं ख़त्म हो रहा था। अब सबको इंडिपेंडेंस भी मिलेगा। एक मल्टीपोलर वर्ल्ड जो था वो अब बायपोलर बन गया। पहले काफ़ी सारी सुपर पावर्स देखने मिल रही थी वर्ल्ड वॉर के पहले। इस लेक्चर के पहले आप देखोगे तो कितनी सुपर पावर्स थी, बट अब दो ही सुपर पावर बच गई थी। एक थी यूएसए और दूसरा था यूएसएसआर। ये दोनों ही सुपर पावर बच गई। ये दोनों जो सुपर पावर थी इनके बीच में आगे कोल्ड वॉर शुरू हो जाएगा, जो कि एक आइडियोलॉजिकल वॉर था कम्युनिज्म और कैपिटलिज्म के बीच का। ये हम आगे पढ़ेंगे। आगे का हमारा टॉपिक कोल्ड वॉर वाला ही होगा। उसके अलावा हम फाउंडेशन ऑफ यूएनओ भी पढ़ेंगे। यूएनओ यहाँ पे बनाया गया, जैसे फर्स्ट world war के बाद लीग ऑफ नेशंस बनाया गया था, वैसे ही second world war के बाद यूनाइटेड नेशंस बनाया गया था, जिसमें आगे का वॉर, आगे कोई इस तरह का वॉर ना हो इसका ख्याल रखा जाएगा। ये भी चीज़ें आपको आगे देखने मिलने वाली हैं। तो इस तरह से आज का हमारा लेक्चर रहा जिसमें हमने काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ी। कंप्लीटली हमने world war सेकंड को यहाँ पे स्टडी किया, जो कि इनफ है आपके लिए। इतने ही आप प्रिपरेशन करोगे तो भी आपको काफ़ी सारा आपका प्रिपरेशन हो जाता है। लेक्चर नंबर 24 था world history से। I hope आपको पसंद आया। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो उन्हें लाइक जरूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे यूट्यूब चैनल को। लाइक करने के बाद बेल आइकॉन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। आप मेरे फेसबुक पेजेस Shreyas Badiye, Shreyas Badiye interpretation को भी फॉलो कर सकते हैं अगर आप और अपडेट्स चाहते हो तो। आप मेरे साथ इंस्टाग्राम पे भी कनेक्टेड होना चाहते हो, इंस्टाग्राम पे अपने डाउट सॉल्व करना चाहते हो तो मुझे Shreyas Badiye the peace lover पे फॉलो कीजिए और मैं आपके पूरे डाउट्स भी यहाँ पे सॉल्व करके दूंगा। Shreyas Badiye at the rate Gmail dot com पे आप मुझे मेल भी कर सकते हो। आप मेरे एकेडमी के जो पेजेस है इंस्टाग्राम पे उन्हें भी फॉलो कर सकते हो और नॉलेज के लिए या फिर फेसबुक पे भी उन्हें फॉलो कर सकते हो। अगर आप कोई भी लेक्चर के नोट्स चाहते हैं या अपडेट्स चाहते हो तो shreyas badiye करके जो मेरा टेलीग्राम का चैनल है उसे भी आप फॉलो सब्सक्राइब कर सकते हो। तो मेरे साथ इस वीडियो लेक्चर में बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you so much for being here. Take care and have a very good day.